World Cup से पहले दमदार फॉर्म में लौटे बाबर आजम, पहले न्यूजीलैंड तो अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिखाया जलवा। विश्व कप 2023 का 5 अक्टूबर से आगाज होने जा रहा है। टूर्नामेंट से पहले खेले जा रहे वार्म अप मैचों में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने बल्ले से धमाल मचा दिया है। मंगलवार को उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 90 रन की आतिशी पारी खेलकर दिखा दिया है कि वह किसी भी अंदाज में बल्लेबाजी कर सकते हैं। दरअसल हाल ही में खेले गए एशिया कप टूर्नामेंट में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं रहा था। इस टूर्नामेंट में टीम की बल्लेबाजी काफ़ी लचर नजर आई थी। वहीं टीम के कप्तान बाबर आजम नेपाल के खिलाफ खेली गई शतकीय पारी के अलावा बल्ले से कुछ खास कमाल नहीं दिखा सके थे। खराब प्रदर्शन को लेकर बाबर आजम की काफ़ी आलोचना भी की गई थी, लेकिन विश्व कप से पहले न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वार्म अप मैचों में बाबर ने जिस अंदाज में बल्लेबाजी की है, उससे जाहिर है कि बाबर अब उस फॉर्म में वापस आ गए हैं जिसके लिए वह जाने जाते हैं। बाबर आजम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनसठ गेंदों पर नब्बे रन बनाए। नब्बे रन बनाने के बाद वह रिटायर होकर पवेलियन लौट गए। बाबर ने अपनी पारी में ग्यारह चौके और दो छक्के लगाए। इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट एक सौ तिरपन का रहा। बाबर के साथ ही इस मुकाबले में इफ्तिखार अहमद ने भी शानदार बैटिंग की और उन्होंने तिरासी रन की पारी खेली। इस पारी में इफ्तिखार ने छः चौके और चार छक्के जड़े। इससे पहले न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए पहले वार्म अप मुकाबले में बाबर आजम ने 80 रन की पारी खेली थी। वार्म अप मैचों में पाकिस्तानी कप्तान हिट साबित हुए हैं। अब देखने वाली बात है कि वर्ल्ड कप मुकाबले में उनका प्रदर्शन कैसा रहता है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम अपना पहला मुकाबला 6 अक्टूबर को नीदरलैंड के खिलाफ खेलेगी।